हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो रोज़ की तरह आज भी लेकर आ गए हैं छोटे छोटे से ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स जिसे देखकर आप लोग का डेली लाइफ का काम होगा आसान, साथ में समय और पैसों की बचत होगी। तो चलिए ना ज़्यादा बातें करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। और आज का वीडियो ज़रा सा भी हेल्पफुल लगेगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर कर दीजिएगा। फर्स्ट आइडिया है दोस्तों, इस तरीके से हम लोग कुकर में दाल या चावल बनाते हैं। तो देखिए किस तरीके से उबल के सीटी मार रहा है तो फेंक रहा है। तो यहाँ पे आज एक आइडिया बताएंगे जिससे हमारा पानी उबल के सीटी लगेगा लेकिन ये हल्दी वाला पानी दाल बनेगा तो नहीं फेंकेगा। तो यहाँ पे देखिए जब भी दाल बना रहे हैं, दाल बनाने से पहले यहाँ पे ढक्कन में थोड़ा सा सरसों का तेल अंदर के भाग से लगा लेना है। उसके बाद दाल बनाने के लिए चढ़ाइए। तो देखिएगा कि सीटी तो मारेगा लेकिन पानी एकदम से एक बूंद भी नहीं निकलेगा और मेरा कुकर का ढक्कन एकदम साफ़ सफाई रहेगा। ये देखिए दोस्तों कितना अच्छा से मार रहा है सीटी। आइडिया यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चलिए फटाफट से देख लेते हैं नेक्स्ट टिप्स। नेक्स्ट आइडिया है, यहाँ पे हम थोड़ा सा एक कटोरी में पानी ले लिए हैं और इसमें हम डाल दिए हैं नींबू। जो हमारे घर में नींबू जो हम यूज़ करते हैं वो नींबू का जो छिलका बच जाता है वो छिलके को डाल दिए हैं और इसको हम थोड़ा सा उबाल लिए हैं। उसके बाद जो शैम्पू का रैपर होता है जिससे हम लोग शैम्पू लगा के नहा लेते हैं, वो रैपर में काफ़ी मात्रा में शैम्पू बचा रहता है। तो देखिए सीजर की मदद से इसे हम काट लिए हैं और शैम्पू को इस तरीके से देखिए डाल दिए हैं पानी में, कितना सारा शैम्पू निकल गया है। इसे हम यूज़ करने वाले हैं कहाँ पर दोस्तों, ये हम सोल्यूशन ये बनाए हैं, किचन के लिए ही बनाए हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए इसे छन्नी से छान लिए हैं, इसे स्प्रे बोतल में भर लेना है। स्प्रे बोतल में भरने के बाद इसे हम कहाँ यूज़ करने वाले हैं तो चलिए बताते हैं दोस्तों। इसे हम यूज़ करने वाले हैं अपने किचन में। देखे होंगे कि हमारे किचन में जैसा कि हम लोग खाना पीना बनाते हैं, सब्जी वगैरह बनाते हैं, तो तेल का छींटा उड़ के हमारे किचन में गैस स्टोव एकदम से चिकना चिकना हो जाता है। तो जब भी हम लोग गैस स्टोव को साफ़ करते हैं, क्लीन करते हैं, तो इस तरीके से थोड़ा सा स्प्रे कर दीजिए और पोंछ लीजिए कोई भी कपड़े से, तो एकदम से क्लीनल क्लीन हो जाएगा मेरा गैस स्टोव। एकदम से देखिए कितना अच्छा से क्लीन हो गया है। तो आइडिया यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा और हाँ दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कौन से कोने से हमारा वीडियो देख रहे हैं। नेक्स्ट टिप है दोस्तों, यहाँ पे इस तरीके से पैकेट को लेकर, मसाले के पैकेट को लेकर। देखिए मसाला का पैकेट हम लोग खोलते हैं तो क्या होता है कि ये देखिए अगर खुला छोड़ देंगे, जितना काम होता है उतना हम लोग यूज कर लेते हैं, और खुला छोड़ देंगे तो हमारा मसाला ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों इस तरीके से एक चाकू की मदद से इसको हम पैक कर लेंगे, सील कर देंगे ताकि हमारा मसाला ख़राब ना हो। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों इस तरीके से हम इसको चिपका लिए हैं अच्छे से और काफ़ी अच्छा से चिपक जाता है, ये नहीं है कि नहीं चिपकता है। तो कैसा लगा दोस्तों आइडिया, यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप्स। नेक्स्ट आइडिया है, यहाँ पे थोड़ा सा हम ले लिए हैं केला का छिलका। तो ये देखिए थोड़ा सा केला का छिलका ज़्यादा काला है लेकिन ख़राब नहीं है, सिर्फ काला हो गया है। इस पर थोड़ा सा हमें लगा लेना है कॉलगेट और थोड़ा सा यहाँ पे हम कच्चा दूध इसमें डाल देंगे।
ज़्यादा नहीं, आधा चम्मच की मात्रा में हमें यहाँ पे दूध ले लेना है। ये देखिए दूध ले लिए हैं। ये हम बना रहे हैं एक पैक जो हम अपने फेस के लिए बना रहे हैं। तो चलिए दोस्तों इसे हम लगाने वाले हैं अपने फेस पे। जैसा कि हम लोग आजकल का धूप देख रहे हैं, कितना कड़ा धूप निकल रहा है, कहीं पर भी धूप में निकल जाते हैं तो हमारा फेस पे टाइनिंग आ जाता है और काला काला फेस दिखने लगता है। तो इस तरीके से ये जो हम सोल्यूशन जो पैक हम बनाए हैं लगाइएगा तो एकदम से चेहरा क्लीनर क्लीन हो जाएगा, टाइनिंग वगैरह हट जाएगा और काला काला जो चेहरा दिखता है वो भी एकदम हट जाएगा, गोरा दिखने लगेगा। तो लेकिन ये जब भी धूप में जा रहे हैं, धूप में जाने से आ, आ जब धूप में से आ जाइए तो ये प्रोसेस को करना है ताकि हमारा चेहरा एकदम चमकता गोरा दिखे। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों इस तरीके से हम लगा लिए हैं। लगाने के बाद इसको अच्छे से धुल लेना है पानी से। और ये देखिए धुलने के बाद देख सकते हैं मेरा चेहरा कितना अच्छा लग रहा है। चेहरा एकदम से फेस पे एकदम चमक आएगा। लेकिन हाँ, डेली यूज़ इसे करना है। तो चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। नेक्स्ट आइडिया है यहाँ पे चाय पत्ती को लेकर। जब भी हम लोग मार्केट से चाय पत्ती लाते हैं तो दोस्तों इसे हम चेक करते हैं कि हमारा मिलावट है चाय पत्ती में या नहीं। तो इसे चेक करना ज़रूरी है क्योंकि खाने पीने के सामान में बहुत ही मिलावट चल रहा है। तो यहाँ पे थोड़ा सा चाय पत्ती हम ले लेंगे हाथों पे, हथेली पे, और दो बूंद पानी डाल के इसको हम हथेली से रगड़ेंगे ताकि इसे हम चेक कर पाएँ। तो यहाँ पे देखिए ये तरीका बहुत ही बेस्ट है दोस्तों, आप लोग भी खाने पीने का सामान लाइए तो इसे चेक करना ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे देखिए हथेली से हम इसको उंगली की मदद से दबा के मल रहे हैं। अगर ज़्यादा डार्क कलर इसमें से छूटता तो जानिए कि इसमें मिलावट है, तो इसमें से कलर नहीं छूट रहा है, तो ये सोचिए कि इसमें मिलावट नहीं है चाय पत्ती में। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं नेक्स्ट टिप्स। नेक्स्ट आइडिया यहाँ पे प्याज छीलने को, काटने को लेकर। जैसा कि हम लोग प्याज को सुबह शाम तो काटना होता है सब्जी बनाने के लिए, तो प्याज का स्मेल इतना स्ट्रांग होता है कि मेरे हाथों से जान जाता नहीं है बिना सर्फ साबुन से धोए। तो यहाँ पे एक काम करना है दोस्तों कि जब भी प्याज को काट रहे हैं इसका स्मेल हाथों से नहीं रिमूव हो रहा है तो थोड़ा सा ले लेना है चाय पत्ती हाथों में, सूखा चाय पत्ती। और सूखा चाय पत्ती लेने के बाद सिर्फ क्या करना है कि हाथों पे इस तरीके से रगड़ लेना है। तो देखिएगा कि एकदम तुरंत ही जितना भी प्याज का स्मेल है सारा ख़त्म हो जाता है। ये आजमाया हुआ टिप्स है, एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। आइडिया यूज़फुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों, यहाँ पे दो चम्मच हम गेहूं का आटा ले लिए हैं और गेहूं का आटा में शैम्पू मिलाना क्यों ज़रूरी है, तो दोस्तों वीडियो में बने रहिएगा, पूरा देखिएगा तभी जान पाइएगा। तो यहाँ पे शैम्पू हम मिला दिए हैं। उसके बाद थोड़ा सा पानी ले लेना है और पानी में, में इस तरीके से गेहूं के आटे को पतला सा घोल बना लेना है, ज़्यादा पतला नहीं बनाना है। ये देखिए यहाँ पे हम बना के तैयार कर लिए हैं। तो इसे हम यूज़ करने वाले हैं अपने घर के एल्युमिनियम के बर्तन को साफ़ सफाई करने में। एल्युमिनियम का बर्तन हमारा जो होता है एकदम से काला कालापन दिखता है, तो इसे हम साफ़ करने वाले हैं ये सोल्यूशन को बनाकर। देखिएगा कि एल्युमिनियम का हमारा बर्तन इतना चमकने लगता है कि दूध जैसा चमकने लगता है। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों, जो आप लोग के घर में भी अगर एल्युमिनियम का बर्तन हो तो इसे साफ़ करके देखिएगा, जितना भी काला अगर बर्तन लग रहा होगा एकदम से सफ़ेद लगने लगेगा, दूध जैसा चमकने लगेगा। तो ये देखिए, ये जो मेरे घर में ये छोटी सी तसली थी, इसे हम आप लोगों को साफ़ करके लाइव प्रूफ दिखाते हैं। एकदम से दूध ऐसा चमकने लगेगा। इसका ढक्कन है, ढक्कन को भी साफ़ कर ले रहे हैं। तो हाँ दोस्तों, कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। वीडियो ज़रा सा भी हेल्पफुल लग रहा होगा तो अपने दोस्तों रिश्तेदारों में ज़रूर शेयर कीजिएगा, ताकि ये सब टिप्स के फ़ायदा वो सभी आपके दोस्तों रिश्तेदार भी ले सके। तो ये देखिए दोस्तों, साफ़ कर लिए। साफ़ करने के बाद इसको पानी से धुल दिए। देख सकते हैं कितना दूध जैसा वाइट एकदम देखने में लग रहा है। तो आइडिया ज़रा सा भी आज का यूज़फुल लग रहा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा, जरा सा भी यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा, लाइक करने के साथ शेयर कीजिएगा और न्यू है तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों। तो दोस्तों इसी तरीके से मैं न्यू न्यू टिप्स वाला वीडियो लाती रहूंगी। तब तक के लिए बाय बाय।